जब से दूरदर्शन रामायण को दोबारा लेकर आया है, तब से ही सोशल मीडिया पर इसे लेकर दर्शकों का ज़बरदस्त क्रेज देखने को मिल रहा है। हर कोई इस धार्मिक शो से जुड़े एक्टर्स के बारे में जानना चाहता है। रामायण से कई किरदारों के बारे में हम आपको जानकारी देते रहे हैं, पर आज हम आपको रामायण के एक ऐसे किरदार के बारे में जानकारी देंगे जो राम का सबसे प्रिय था। तो आज हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं रामायण में भगवान राम के प्रिय भरत, भरत का किरदार निभाने वाले अभिनेता संजय जोग के जिंदगी से जुड़े कुछ किस्से। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके फेवरेट चैनल Beautiful Bollywood में। आपको इस वीडियो के अंत में ये बताएंगे कि रामायण में भरत का किरदार निभा चुके संजय जोग के साहबजादे इस समय क्या कर रहे हैं, कितने खूबसूरत हैं, कितने स्मार्ट और कितने डेजिंग हैं, फिल्मी दुनिया में किन फिल्मों में काम कर चुके हैं। तो इसी तरीके से लगातार वीडियो पूरा देखते रहिए। महाराष्ट्र के नागपुर में जन्मे संजय ने मुंबई के एक स्टूडियो से एक्टिंग कोर्स किया था। उन्होंने 1976 में रिलीज हुई फिल्म मराठी फिल्म सिपला से स्क्रीन पर डेब्यू किया। ये फिल्म कुछ खास नहीं चली। इसके बाद संजय जोग ने नागपुर वापस आकर खेती शुरू कर दी, लेकिन इसी दौरान उनकी किस्मत पलट गई और एक मराठी फिल्म जिद में लीड रोल का ऑफर मिला। ये फिल्म हिट भी हो गई और संजय का कैरियर चल निकल पड़ा। रही बात हिंदी फिल्मों की, तो हिंदी फिल्मों में इन्हें अपना घर नामक फिल्म से डेब्यू का मौका मिला और इन्होंने न जाने कितने फिल्मों में काम किया। वहीं फिल्मों में काम करते करते उन्हें रामानंद सागर की रामायण में काम करने का मौका मिला। बताया तो यह भी जाता है कि पहले संजय को लक्ष्मण का रोल ऑफर हुआ था, लेकिन उन्होंने इसे रिजेक्ट कर दिया था। हालांकि बाद में उन्होंने रामायण में खुद काम करने की इच्छा जताई और उन्होंने भरत का किरदार निभाया। 1980 और 90 के दौरान संजय टीवी के मशहूर एक्टर हो गए थे, लेकिन वो एक्टर से ज़्यादा एयरफोर्स पायलट बनने की चाह रखते थे। उनके माता-पिता को ये मंजूर नहीं था। इसके पीछे की बड़ी एक दर्दनाक वजह है। कई मीडिया रिपोर्ट में ये बताया गया कि संजय के परिवार ने 1971 में हुए इंडिया पाकिस्तान युद्ध में करीब से करीब कई रिश्तेदारों को खो दिया। रामानंद सागर की रामायण में सबसे इमोशनल और भावपूर्ण किरदार निभाने वाले अभिनेता संजय जोग को इंडस्ट्री ने तब खो दिया था जब वो महज 40 साल के थे। उनकी मौत का कारण लीवर फेल होना था। भरत के किरदार से घर-घर में मशहूर हो चुके संजय जोग के फैंस को उनके निधन की खबर हिला कर रख देती है। जिस समय संजय जोग की मृत्यु हुई उस समय उनके पुत्र ranjit jog 10th standard में थे।
ranjit jog इस समय बहुत स्मार्ट हैं, बहुत कूल हैं, बहुत डैजिंग है, बहुत चार्मिंग है और आज इस समय वो मराठी फ़िल्म जगत का एक बड़ा नामी गिरामी नाम बन गए हैं। उनकी 2019 में मूवी आई थी एक होत पानी, जो सुपर डुपर हिट हुई थी। आज संजय भले ही हमारे बीच नहीं है, लेकिन अपने निभाए गए किरदारों के जरिए वो हमेशा हमारे बीच में जिंदा रहेंगे। आप बताइएगा कि आपको पूरी रामायण में सबसे सशक्त अभिनेता कौन लगा? कमेंट बॉक्स में आपके कमेंट्स का मैं इंतजार करूंगा। जय हिंद, जय भारत।